नमस्कार, मैं रमेश शर्मा, आप देख रहे हैं RSN EXPRESS। इस वक्त हम लोग हैं यूपी। यूपी एक तरह से अगर बात करें तो योगी जी के इलाका है गोरखपुर में, और गोरखपुर में मेरे पीछे बैठे हैं ये भाई लोग बैठे हैं। और पहले तो आपको आज 26 जनवरी है, 26 जनवरी की शुभकामनाएं, ढेरों शुभकामनाएं आपको। और हम बात करेंगे यूपी के चुनाव के बारे में। कुछ लोग हमारे साथ हैं, अ, कड़ाके की ठंड है और यहाँ पे आग जला रखी है और इनने आग के अ, एक तरह से सिकाई भी कर रहे हैं, साथ ही साथ चुनाव की चर्चा भी बातचीत हो रही थी, तो मैंने सोचा कि इनसे बात कर लेते हैं, क्यों गरम गरम चुनाव का माहौल है और ये बता पाएंगे कि यूपी के हालात क्या हैं। और एक तरह से ये ना, एक तरह ग- गरीब तबका है एक तरह से कि दिहाड़ी करते हैं, मजदूर करते हैं, खेती करते हैं, इस तरह के लोग अगर अ, वोटों में इंटरेस्ट लेके और सही जगह अगर वोट डालेंगे तो उनकी वो सही अ, जगह वोट जाएगी तो सही सरकार बन सकती है। उस पर हम बात करेंगे। आम लोगों के चर्चे अलग होते हैं, लेकिन ये चर्चा अलग से होगा और ये बता पाएंगे कि हाँ किसकी हाल अ, यहाँ पे कौन जीत सकता है, कौन सी सरकार ने कार्य किया, गरीबों का ध्यान किसने रखा, उस पर हम बात करेंगे। पहले यहाँ से शुरुआत करते हैं। हाँ जी, अ, क्या नाम है जी आपका?
देवीलाल जी।
देवीलाल जी, आपको क्या लगता है जैसे यूपी में चुनाव है उसको लेकर किस तरह के चर्चे हैं? इला
चुनाव तो बढ़िया है जी, योगी ही आएंगे इसमें तो।
योगी जी आएंगे। तो बाकी जैसे कांग्रेस पार्टी, अन्य पार्टी है, पिछले सरकार कई पार्टियों ने, मायावती जी का भी रहा, अखिलेश यादव की भी सरकार रही, क्या लगता है आपको?
ये सरकार तो गई भाई साहब, इनमें दम ही नहीं है, कुछ नहीं किया अपने शासनकाल में इन्होंने।
अच्छा अच्छा,
ठीक है, योगी ने तो जब से आया तब से कुछ करके भी दिखाया है, बहुत कुछ किया है जी।
योगी जी ने क्या किया है? अगर ये योगी जी की विशेष तौर से हम बात करें।
राशन दे रहा है, सब कुछ सुविधा दे रहा है अगला।
हम्म हम्म
बाकी कांग्रेस की सरकार कम से कम साठ सत्तर साल तक रही, कुछ नहीं किया उसने, ना किसी को कुछ मिला, ना कोई आगे मुँह बढ़ा बढ़ोतरी किया।
जी हम्म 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 हम्म।
ये है तो कम से कम पाँच साल के अंदर कुछ करके दिखाया है ये।
जैसे कांग्रेस पार्टी अगर बा, बात करते हैं तो प्रियंका गांधी ने महिलाओं को आगे बढ़ाने के लिए महिलाओं को आगे लेके आ रही हैं, तो आपको क्या लगता है कांग्रेस पार्टी का भी कुछ होगा, मुकाबला किसके साथ रहने वाला है?
कुछ नहीं है जी, ये बस दिखावा दिखावा है, ये होना कुछ नहीं है। जिसने साठ सत्तर साल में कुछ नहीं किया अब क्या करेगा?
हम्म हम्म
सीधी सी बात है, दुनिया समझदार है, सबको पता है, दिखावा दिखावा है बस इसका।
जी। तो मुकाबला किसका रहने वाला है कि कौन किसका? तुम
मुकाबला तो अखिलेश अखिलेश और योगी का है बस बस।
अखिलेश और योगी का रहेगा, कांग्रेस पार्टी का कोई नहीं।
कांग्रेस पार्टी बिल्कुल जीरो प्लस जीरो है ये, कुछ नहीं है उसका।
तो क्या गठजोड़ की सरकार बनेगी या बहुमत पूरी आ जाएगी बीजेपी की?
बहुमत तो मोदी की ही आएगी जी, बहुमत आएगी।
अच्छा, बहुमत आएगी।
हाँ।
तो इन्होंने कहा कि बहुमत आएगी। और लोगों से हम बात करेंगे, थोड़ा सा आप जगह देना मुझे, इनसे बात करेंगे भाई से। बैठे रहो आप, बैठो बैठो। हाँ जी, क्या नाम है आपका?
छोटे प्रसाद।
छोटे प्रसाद। अच्छा छोटे प्रसाद जी, आप बताओ कि यहाँ जो चुनाव का माहौल है, चुनाव गर्म माहौल है एक तरह से, तो अभी तक आपकी अगर गरीब लोगों की अगर ध्यान रखा है तो कौन सी सरकार ने ध्यान रखा है?
जी मोदी रखा है।
मोदी ने रखा है?
हाँ जी।
अच्छा।
और वो योगी भी।
योगी जी भी।
हाँ जी।
तो इस बार जो चुनाव माहौल है क्या लगता है किसकी सरकार बनेगी यूपी में?
योगी की बनेगी योगी का।
हैं? योगी का बनेगा? ऐसा क्या कर दिया उन्होंने कि पहले भी बहुत सारी सरकारें नहीं उन्होंने काम नहीं किया यूपी में?
उनसे हम लोग बहुत खुश हैं उनसे। दो रुपये कमा रहे हैं उन्हीं के बदौलत है जो कमाते हैं।
अच्छा।
हाँ जी।
तो जैसे पहले एक तरह से गुंडा राज है, कहीं जाते थे वो आपको तो परेशानी हो जाती थी, उस तरह के माहौल आज से कुछ वर्ष पहले के अगर माहौल की बात करें तो अब के माहौल में कितना फ़र्क मानते हैं आप?
बहुत सारे मानते हैं।
अच्छा।
जब से आए हैं तब से तो बढ़िया से जा रहे हैं आ रहे हैं अब कमा रहे हैं खा रहे हैं।
अच्छा।
हाँ जी।
तो आपकी तरफ से यूपी में दोबारा से बीजेपी सरकार आएगी?
हाँ जी।
तो और लोगों से बात करें, क्या नाम है जी आपका?
सर मेरा नाम चंद्रभूषण है।
रामचंद्र भूषण, आप प्रॉपर जैसे गोरखपुर से हैं, तो आप लोग गोरखपुर का अगर हम लोग माहौल की बात करें कैसा है?
गोरखपुर माहौल तो सर बहुत अच्छा है।
बहुत अच्छा है। क्या लगता है कि चुनावी माहौल में कौन सी पार्टी जीतेगी या आपको किसी के साथ मुकाबला होगा, क्या रहने वाला है?
सर समाजवादी पार्टी है, बीजेपी पार्टी में टक्कर होगी, ठीक है ना।
अच्छा।
बाकी समाजवादी में कोई इसमें नहीं होगा, जिसमें जो कि समाजवादी पार्टी तो उनकी गठबंधन करे जो मर्जी करे, बीजेपी की सरकार बहुमत रहेगी, किसी से गठबंधन की ज़रूरत नहीं है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
बीजेपी की सरकार में हमें ये चीज़ की सुविधा मिला है सर, बिजली ढंग से मिली है, लोगों की आने जाने की सुविधा मिला है, ऑनलाइन सुविधा भी मिली हुई है।
हम्म हम्म। हम्म। जी। हम्म हम्म।
जिन लोगों को हमें अपने बैंक के बारे में जानकारी नहीं था, ज़ीरो ज़ीरो अकाउंट में अकाउंट खुलाया गया, उनके खातों में डायरेक्ट पैसा गया गया, जो धोखाधड़ियों से बचा जाता था सर।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
अगर हम किसी का काम भी करवाते थे, हम एजेंट के साथ जाते तो वो दस रुपये पहले खा लेता था, फिर वो दस रुपये से मुझे पाँच रुपये ला के देता था।
हम्म हम्म। हम्म
अब हमें डायरेक्ट पैसे हमारे अकाउंट में आ जाते हैं, उस पैसे के लिए ना लेने देने के लिए कोई है हमारे लिए, जो हमारे के जो मजदूरी भी मिलता था सीधे अकाउंट में आ जा रहा सर, शौचालय भी मिला।
हम्म। जी। हम्म हम्म। तो जैसे कि आप हम बात करेंगे सेंटर का चुनाव तो है नहीं है, तो राज्य का चुनाव है।
इसे
राज्य के चुनाव में जैसे सेंटर की अगर बात करें तो कहते हैं कि पंद्रह लाख कहाँ गए, इस तरह के सवाल खड़े होते हैं मोदी जी ने जो वो किए हैं। अगर राज्य की हम बात करें, योगी जी ने गरीब लोगों के लिए, आम लोगों के लिए क्या काम किया है ज़्यादा?
योगी जी ने आम लोगों के लिए, जनता के लिए देखिए शौचालय दिया, जिनके पास घर नहीं था, झोपड़ी का घर था, उनके लिए आवास दिया, और सर क्या दे उनके लिए।
हम्म। हम्म
और अपना तो कमाते ज़िंदगी कमाते खाते ही रह रहे हैं, कमाने खाने लो हर कोई अपना कमाएगा तभी खाएगा, जितना सुविधा वो तो दे ही रहा है।
हम्म। तो कमाने खाने के लिए एक तरह से गुंडागर्दी की बात करें और चीज़ों की बात करें, यूपी में इस वक्त किस तरह के हालात है जो पहले वर्षों, बहुत पुराने वर्षों में होता था कि कोई ना जाते थे उसको मारपीट हो जाना, लूटपाट हो जाना, इस तरह की घटनाएं आती थी सामने, आजकल वो चीज़ है नहीं है?
ऐसी ऐसी घटनाएं नहीं है सर, जो कि लूटपाट वाली घटनाएं है, जो कि जो भ्रष्टाचार आजकल कोई भी है गुंडागर्दी करता है, कोई भी भ्रष्टाचारी करता है, उसकी भी जो इतनी प्रॉपर्टी होती है उसका मुआवजा उसके प्रॉपर्टी से दे दिया जाता है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म
इसलिए गुंडागर्दी कोई भी कोई अत्याचार भ्रष्टाचार नहीं करता है, वो डर के मारे अपने चुपचाप रहता है।
हम्म
इसलिए ना लूटपाट है ना मार धाड़ है, बीजेपी की सरकार में आने वाले हो सके जो यूपी बिहार से जो जाते हैं कमाने के लिए चंडीगढ़ अन्य देशों में, हो सके अपने उत्तर प्रदेश में ही वो अपनी कंपनियाँ ला के प्रोडक्ट बैठा दे।
हम्म।
इसकी मांग चल रही है, लोगों की समझ में नहीं आ रही है।
अच्छा।
पाँच साल की सरकार आएगी फिर हो सके समझ में आ जाएगी।
तो आपका कहने का मतलब है कि जो यूपी से बाहर जो अ, काम करने के लिए लोग जाते हैं, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, अलग अलग इलाकों में जाते हैं, अगर यो, योगी की सरकार दोबारा से आएगी तो उन लोगों को बाहर नहीं जाना पड़ेगा।
बाहर जाना नहीं पड़ेगा सर, इनके लिए प्रोडक्ट की मांग कर चुके हैं, ठीक है ना।
अच्छा।
अच्छी उनकी ज़मीनें दिया जाएगा, बिजली दिया जाएगा कम रेट में, उनकी मुआवजा दिया, दंगा फसाद से जो होती है लूटपाट, इन सब चीज़ से बचाया जाएगा।
हम्म हम्म।
इस चीज़ के बारे में बातचीत चल रही है, मीडिया वाले रोज़ बातें करते हैं, अखबार में आया जाता है इसी चीज़ की सुन के। अगर पाँच साल का खबर और मिल जाएगा तो हो सके ऐसी चीज़ के देखने को हम लोग को हमें यूपी में मिल जाएगा।
तो टक्कर किसके साथ रहने वाला? आपने तो वैसे तो कह दिया समाजवादी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी का टक्कर हुआ, कांग्रेस का क्या रहने वाला है?
कांग्रेस तो सर वैसे दिखावे है, कांग्रेस सरकार आती है उसको तो और कोई कोई को बोलने की नहीं सुविधा, ना कुछ करने की सुविधा, तो करेंगे क्या।
हाँ। हम्म हम्म।
इसलिए कांग्रेस की कोई टक्कर नहीं है, इनमें नेताएं भी कोई ठीक नहीं है, और महिलाएं के सपोर्ट करे चाहे जिनकी मर्जी सपोर्ट कर ले सर।
जो प्रियंका गांधी इतनी जोर शोर से लगी हुई हैं महिलाओं को आगे बढ़ाने के लिए, तो आपको नहीं लगता कि प्रियंका गांधी का कुछ यहाँ पे वो होगा?
यहाँ से नहीं होगा सर, यूपी से कुछ नहीं होने वाला सर, यूपी से कुछ नहीं होने वाला।
अच्छा।
बाकी और क्षेत्र हो जाए, पंजाब हो जाए, ये उत्तराखंड हो जाए, बाकी और सब चीज़ का हो सके, मगर यूपी से योगी सरकार आएगा सर।
हम्म हम्म। हम्म। तो यूपी में जो कि पिछले दिनों की अगर कोरोना काल की अगर हम लोग तकलीफ़ की बात करें, एक मजदूरी पलायन करके रोड रोड में इतनी भीड़ था और था, उससे ना फोटो बहुत आ रही, वीडियो बहुत आ रही थी। अगर यूपी सरकार के विशेष है, उससे आप कितने सही कार्य किया था या उसमें भी दिक्कतें आई थी?
नहीं सर, काम तो बहुत सर किया था। यहाँ तक देखा जाए सबसे ज़्यादा यहाँ तक कि यूपी के बंदे यहाँ आए थे, जितने प्रवासी मजदूर थे, बम्बे हो गया, यूपी, पंजाब हो गया अपना, बिहार, उत्तराखंड हो गया, यहाँ बिहार तक भी जो कि प्रवासी मजदूर चल के आए, उनको रहने के लिए, खाने पीने की हर चीज़ का मुहैया करवाया गया, उनकी हर चीज़ की सुविधा दिया गया, बाकायदे आधार कार्ड से फ़ोन नंबर से वेरीफाई किया गया, उनको नहीं आने की किराया भाड़ा तो उनके लिए स्पेशल ट्रेन चलाया गया।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा। हम्म हम्म। हम्म। तो आप ये कहते हैं कि कुल मिला के अगर बात करें तो यूपी के अंदर दोबारा से रिपीट करने वाली है भाजपा।
हाँ जी, हाँ जी, रिपीट करेगी सर।
जी, आपका नाम क्या है जी?
जी मेरा नाम श्याम राज है।
हाँ जी, श्यामराज, आप बताओ चुनाव को लेकर आप क्या कहोगे कि जो इस बार के चुनाव है उसमें कैसे नतीजे रहने वाले हैं?
श्याम राज। क्या चीज़ का सर?
कौन जीतेगा यहाँ से यूपी से?
अब सर कौन जीतेगा उसमें हम क्या कह सकते हैं?
तो कौन से कौन से इलाके में जैसे आप किसको वो करते हो, कौन सी सरकार आनी चाहिए, कौन सी सरकार के?
तुम्हारा अनुमान क्या है?
हम तो नेपाल के हैं सर।
अच्छा, आप नेपाल के हो तो यहाँ गोरखपुर में आप लोग हो अभी?
ना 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 हम लोग नेपाल के हैं।
अच्छा, चलो और लोगों से बात करें, नेपाल के हैं ये, यहाँ पे कोई इनके रिश्तेदारी होगी, आए हुए हैं, आग तो रहे थे, हमने बातचीत की। और लोग गोरखपुर से कौन है? हाँ जी, आपका नाम?
रितेश कुमार राव।
रितेश कुमार राव। राव साहब, यूपी में क्या रहने वाला है?
वहीं योगी जी।
वही योगी जी।
हाँ।
क्या बात?
क्या बात वहीं गुंडा राज नहीं है।
हाँ।
हाँ।
अच्छा राज सही है।
और हाँ राज सही है।
तो बाकी और पार्टियों का क्या हो रहा फिर इतने अगर रिपीट दोबारा कर देंगे तो और जो पार्टियां हैं जो क्षेत्रीय पार्टी यहाँ से पहले पहले आते रहे मायावती है अखिलेश जी है उसके बाद कांग्रेस भी रहेगी है तो क्या लगता है इनका?
ये कुछ नहीं होगा कुछ होने वाला नहीं है।
हैं?
योगी जी का बात साफ़ है।
अच्छा। पूरा योगी जी का है।
हाँ बीजेपी आएगा।
बीजेपी आएगा। लोग तो कहते हैं बीजेपी ने काम नहीं किया कुछ भी।
बहुत किया है। वो क्या किया है?
बहुत किया है।
गुंडा राज रात में चलने में मुश्किल हो जाता है।
हम्म हम्म।
बलात्कार हो जाता है।
हम्म।
इस टाइम हो रहा है।
जैसे राम मंदिर की अगर बात करते हैं इतने वर्षों में राम मंदिर बने और बहुत सारी चीज़ें हैं उसमें।
इतने दिन में बन रहा था।
हम्म।
बन रहा था कि नहीं बन रहा था?
हम्म हम्म। तो वही मैं पूछ रहा हूँ तो उसको कितना फ़ायदा होने वाला है?
आ, नहीं फ़ायदा तो बहुत होगा फ़ायदा होगा तब हम लोग का फ़ायदा नहीं हो रहा है।
हम्म।
राशन है घर मिल गया।
हम्म।
राम मंदिर बनने से दूर दूर आएँगे।
घर मिल गया आपको?
नहीं हमको नहीं मिला है पड़ोस में मिला है ना।
हम्म। पड़ोस में मिला है।
हाँ।
तो मतलब गरीब लोगों को देखा हो रहा है देखी हो जा रही है।
हाँ हाँ जी।
अच्छा। तो अभी टक्कर किसका रहेगा यूपी में या एक तरफ़ आने वाला है?
नहीं बीजेपी रहेगा एकदम फुली फाइनल।
अच्छा। फुली फाइनल।
हाँ।
और किसी का वो नहीं है।
नहीं।
जी क्या नाम है आपका?
हमारा नाम श्रीश चंद्र शुक्ला।
शुक्ला जी आप ये बताओ यूपी के चुनाव में क्या रहने वाला है?
यूपी के चुनाव में अभी तो ऐसा है कि प्रतीत हो रहा है कि भाई पार्टी हमारे यहाँ दोनों सशक्त हैं और सपा और भाजपा के बीच में कंटेक्ट
हाँ हाँ। अच्छा सपा और भाजपा के बीच में कड़ी टक्कर रहेगी।
हाँ कड़ी टक्कर रहेगी।
कांग्रेस पार्टी का क्या रहने वाला कांग्रेस पार्टी जैसे और दूसरी पार्टी हैं जैसे बहुजन समाज पार्टी।
कांग हमारे समय से लेकर के अभी तक कांग्रेस पार्टी तो बहुत गुड और बेटर रही, लेकिन समस्याएँ कुछ उसके आगे जटिल आ गई पार्टी के आगे, इसलिए वो पार्टी इस समय थोड़ा डाउन ज़रूर है, लेकिन पार्टी तो राष्ट्रीय वही है, हमारी भी पार्टी वही है, लेकिन कुछ परिस्थितियों ने हम लोगों को ऐसी मोड़ पर लाकर खड़ा कर दिया, जो कि हम लोग इन अन्य पार्टियों के बीच में आकर के संघर्ष को झेलते हुए अपनी स्थिति को ठीक प्रकार से नहीं कह पा रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म
यह
तो जहाँ पे कांग्रेस पार्टी की बात कही जाती है गरीब तबके की गरीब आदमियों की पार्टी है पुराने अगर वर्षों की अगर बात करें तो जो गरीब तबका था एक तरह से भारतीय जनता पार्टी की तरफ़ शिफ्ट हो गया इस इस वक्त।
नहीं, भारतीय जनता पार्टी के तरफ़ तो नहीं शिफ्ट हो गया। बात यह है, ये समाजवाद है, समाजवाद की जो बात करता है वही पार्टी समाज के हित की है।
हम्म हम्म
बाकी धर्म निर, धर्म सापेक्ष और धर्म निरपेक्ष दो पार्टियां हैं, क्योंकि हिंदुस्तान में हर वर्ग के लोग रहते हैं।
हम्म
और उसमें ये हम कहना चाहें कि हम धर्म से इलेक्शन या कोई चीज़ हम जीत लें, ये असंभव है।
तो भाजपा की अगर बात करें, योगी जी की सरकार है अभी, योगी जी सरकार दोबारा रिपीट कर सकती है, क्या लगता है आपको? या योगी जी की सरकार नहीं होगी, सभी गठजोड़ की सरकार बनेगी या बहुमत किसी की आएगी, क्या समझते हैं?
देखिए, अभी तो कोई मूल्यांकन नहीं किया जा सकता है किसी गवर्नमेंट का, लेकिन अब ये आने वाला जो समय है उसमें जनता का क्या दायित्व रहता है, इस दायित्व को तो मैं अभी ठीक प्रकार से आपके लिए कोई बात नहीं अपनी व्यक्त कर।
हम्म हम्म हम्म। तो योगी जी अगर बात करें कि वो योगी जी की कार्य प्रणाली से, कार्यशैली से जो उन्होंने राज किया, उससे कितने संतुष्ट है एक गरीब आदमी?
देखिए, संतुष्ट तो जो राज्य करता है उससे पब्लिक संतुष्ट भी रहती है और नाराज़ भी होती रहती है, तो राज सुख की एक राजनीति है।
हम्म हम्म।
रही बात इस स्तर पर, अब कुछ मानों में योगी ने जी ने हमारे देश के हित का भी कार्य किया है और कुछ मानों में हम लोगों को, काश्तकारों को थोड़ा, और हम ही लोगों ने अपने आप खुद परेशानी पैदा की है। अब उसके बीच में संघर्ष काश्तकारों के और गवर्नमेंट के बीच में जब हम ही ने पैदा किया है तो उसके लिए उसके भागीदार हम ही होना चाहिए। उसके योगी जी हमारे नहीं कि हमारे।
तो आपको नहीं है, छोटी सी हम उसमें बात करेंगे, अभी लगता क्यों नहीं इस जो जो भी मुकाबला है उसमें अभी पहले नंबर पे कौन होगा, दूसरे पे कौन है, तीसरे पे कौन है?
देखिए, बात यह है, हमारे यहाँ उत्तर प्रदेश की राजनीति में केवल तीन ही पार्टियाँ हैं।
हम्म
भाजपा पहला नंबर है, दूसरा सपा है और तीसरा बसपा है।
जी जी।
अब
कांग्रेस पार्टी का कोई नाम निशान नहीं?
नहीं, कांग्रेस पार्टी हमारे यहाँ चौथे नंबर पर है उत्तर प्रदेश में।
अच्छा।
ऐसा नहीं है कि नामो निशान नहीं है, ऐसा नहीं है, लेकिन बात चौथे नंबर पर है।
हम्म हम्म। चौथे नंबर पे।
हाँ।
जी, इन्होंने बात कही कि अब अगर यूपी की अगर बात करें तो इनका अलग-अलग लोगों की अलग-अलग बातें होती है। कई लोगों ने कहा कि योगी की सरकार आएगी दोबारा रिपीट करेगी, योगी जी ने बहुत अच्छे काम किए हैं, आवास दिए, राशन दिए हैं, इस तरह की बातें इन्होंने एक तरह से न्यूट्रल बात की है। तो अगर हमने कहा कि पहले नंबर पे कौन है, पहले नंबर पे इन्होंने योगी को बताया, भारतीय जनता पार्टी को बताया। बाकी और पार्टियाँ भी हैं, जैसे बहुजन समाज पार्टी है, मायावती की जैसे एक तरह से समाजवादी पार्टी है अखिलेश जी की, उसी तरह कांग्रेस पार्टी है, सभी पार्टी है। लेकिन कुल मिला के अगर बात करें तो पहले नंबर पे अभी योगी जी की पार्टी है। अब योगी जी की पार्टी किस तरह से करेगी, अभी तो चुनाव में कुछ दिन पड़े हैं, अभी अभी प्रचार का अभियान चल रहा है, अलग-अलग लोग अलग-अलग चर्चे कर रहे हैं, बाहर जो लोग जा रहे हैं वो भी अपने घर की तरफ, तरफ वापसी कर रहे हैं वोट डालने के लिए। तो आने वाले समय में आपको आगे एपिसोड में और दिखाते रहेंगे। फिलहाल अगर बात करें तो यहाँ जो इलाका है, गोरखपुर के इलाके के साइड अभी योगी जी की बात लोग कर रहे हैं।